Hello friend, welcome to study news. आज हम अपने सौरमंडल के बौने ग्रह मतलब Pluto Planet के बारे में जानेंगे। ये प्लेनेट सौरमंडल का सबसे बाहरी ग्रह माना जाता था, लेकिन अब इसे सौरमंडल के बाहरी kyper belt की सबसे बड़ी खगोलीय वस्तु मानी जाती है। तो जानते हैं इस वीडियो में Pluto Planet से जुड़ी और भी जानकारियाँ। So let us start. Pluto का आकार और द्रव्यमान काफ़ी कम है। इसका आकार पृथ्वी के चंद्रमा का सिर्फ एक तिहाई है। सूरज के आसपास इसकी परिक्रमा का orbit भी अन्य प्लेनेट के orbit की अपेक्षा काफ़ी अलग है। यह कभी Neptune Planet के orbit के अंदर जाकर सूरज से दूर होता जाता है। kyper belt में मौजूद अन्य खगोलीय वस्तु के समान Pluto भी nitrogen और पानी के बर्फ और पत्थर का बना हुआ है। Pluto को सूरज की एक परिक्रमा पूरी करने में लगभग 248 वर्ष लग जाते हैं और इसका व्यास लगभग 2300 किलोमीटर है। इस प्लेनेट को देखने से ये काला, नारंगी और सफ़ेद रंग का मिक्सचर लगता है। कई शोधों से पता चला है कि इस पर रंगों के बदलाव होते रहते हैं। इनका कारण मौसमों के बदलाव से होता है। Pluto का वायुमंडल काफ़ी पतला है, जिसमें nitrogen, methane और carbon monoxide पाया जाता है। इसके पांच ज्ञात उपग्रह हैं निक्स, हाइड्रा, स्ट्रिक्स, कार्बोरस और सैरन, जिसमें सैरन उपग्रह सबसे बड़ा है। इसका व्यास Pluto का आधा है और सैरन उपग्रह Pluto के सबसे करीब है। इन दोनों को कभी-कभी जोड़े वाले प्लेनेट भी जाना जाता है, क्योंकि ये दोनों साथ-साथ चलते हैं, लेकिन अभी तक ये परिमाणित नहीं हुआ है, इसलिए सैरन को उपग्रह कहा जाता है। 1930 में अमेरिकी खगोलशास्त्री क्लाइड टाम्बो ने Pluto की खोज की थी और इसे सौरमंडल का नौवां ग्रह बताया था। लेकिन Pluto के बारे में कई ऐसे तथ्य पता चले हैं जो इसे अन्य ग्रहों से अलग बनाते हैं, जैसे इसका orbit दूसरे ग्रहों के orbit के अपेक्षा काफ़ी अलग होता है और ये आकार में काफ़ी छोटा है, जिससे इसे बौने ग्रह का नाम दिया गया है। 1990 में वैज्ञानिकों ने Pluto के आसपास कई ऐसी वस्तुएं देखी जो Pluto से मिलती-जुलती थीं।
जिसका हमारे सौर मंडल में एक पूरा घेरा है, जिसमें ऐसी ही खगोलीय वस्तुएं पाई जाती हैं, जिनमें से Pluto सिर्फ एक है और इसी घेरे का नाम kyper belt रखा गया है। इसी घेरे में 2004 में हुमेया और माकेमाके खगोलीय पिंड मिले जो काफ़ी बड़े थे लेकिन Pluto से छोटे हैं। 2005 में kyper belt से बाहर एरिस मिला जो Pluto से बड़ा था। ये अन्य ग्रहों से अलग और Pluto से मिलते जुलते थे। 2006 में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने ऐलान किया कि Pluto ग्रह नहीं है और उन्होंने एक नई बौने ग्रह की श्रेणी स्थापित की जिसमें Pluto, होमेया, माकेमाके और एरिस आते हैं। Pluto के अध्ययन के लिए अमेरिकी अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था मतलब नासा ने न्यू होराइजन्स अंतरिक्ष शोध यान लॉन्च किया था। इस यान का प्रक्षेपण 2006 को किया गया था, जो नौ वर्षों के बाद Pluto के सबसे नज़दीक से होकर गुजरा था। तो ये थी पूरी जानकारी बौने ग्रह के बारे में। आई होप अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.